ही गाइज वेलकम टू एमम लाउज चैनल आज का हमारा वेडियो है कि आम की खाने के क्या-क्या फाइदे होते हैं मैं आपको इस वीडियो में बताऊं कि क्योंकि गर्मी का टाइम आ रहे हैं और अभी आम का सीजन है तो इस टाइम बहुत ज्यादा आम आ रहे हैं और आम खा तो मैं आपको इसको फाइदे और बता देती हूं कि क्या-क्या फायदा करता है यह परस्ट एक पके आम के रस में एक दूद और एक चमच है वो अद्रक का रश और स्वादी के अनुसार मिसरी मिला कर पीने से रोजना कुछ दिन लेने से आपको दिमाग को है वो बहुत श जाती है उसमान सकती बढ़ती है तो कितने सारी फाइदे हैं इसके और आप दूद मिलाके इसमें अधरक का एक चमच रस मिला के पीते हैं तो इतने सारे फायदे इसके आम के हम तो आम को करमी के टाइम में ऐसे ही खाते है क्योंकि इसका हमें अच्छा लगता है यह चुआ में पीते हैं को जोग nella की में और गर्मी के टाउय मैं की बाहर जाता है ज तो इससे यह है इस डिय आपकच्छे आम का है वो पंदा पीते हैं तो इससे आपको लूप कबहuting नीफ लेग यह पुषल punishment क्येज़ की चांच म legitimate नीलगे यह अप हेल्दी रहें इसमें में नेक्स्लिक्राइब है उच मात्रा में मोजूद विटतामिन्स आ है वो आपके आखों के लिए बहुत फाइदिमन होता है विटामिन ए अच्छी दरश्टी को बढ़ावा देता है और रतोंदी मोतिया बिन अख से समंदित जो भी विकार है उसे रक्षा करता है आपकी तो आम है वो आखों के लिए फाइदिमन होता है अगर आज को खाते हैं तो आपके आखे हैं वो हेल्दी रहती है इससे नेक्स्ट है कि आम में मुझूद उच्छ फाइव वर शामगरी है वो पाचन और मलताग परिकरिया को है वो उत्तेजित एंकब्स और पेट के अलज़र से आपको रहत परदान करने में मदद करती है कच्छे वो पक्के आम पाचन शक्ति में सुधार आता है अगर आप आम खाते हैं तो यह आपके डाइजेशन के लिए भी अच्छा रहता है नेक्स्ट है यदि आपको रात को नीद नहीं आती है अनिंद्रा की बेमारी है इससे अगनिसिया भी का जाता है जो रात को सोने से पहले पके वे आम को इससे अच्छी नीद आएगे आपको तो यह नीद में फादिमन है नेक्स्ट है यह दी किसी कारण है आपका जो ब्लड है वो गंदा हो इससे मुह मासे आ जाते हो आपकी स्किन के है वो बेजान से नज़र आती हो तो इससे आप कच्छे आम का जूस पीजिए इससे आपका है रंग साफ हो जाएगा आपके मुहां से है वो ब्लड साफ हो जाएगा ठीक हो जाएंगे तो मिलते हो नेक्स वीडियो साथ